शरीर, मन, बुद्धि और आत्मा का मिलन ही ध्यान है। जब हम इस स्थिति में होते हैं तब मैं और तुम का भाव नहीं रह जाता। हम खुद के साथ भी एक हो जाते हैं और दूसरों के साथ भी मिलजुल कर रह पाते हैं। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pmc hindi के लाइव कार्यक्रम Hello PMC में। जैसा कि आप जानते हैं कि ये कार्यक्रम हम हर हफ्ते गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पाँच बजे लेकर आते हैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए। जी हाँ, इस कार्यक्रम के माध्यम से आप अपने सवाल हमसे लाइव पूछ सकते हैं, आप ध्यान के विषय में जान सकते हैं, अध्यात्म से जुड़ा कोई प्रश्न पूछ सकते हैं, अध्यात्म के बारे में और गहराई से जान सकते हैं और अपनी आत्मा की उन्नति कर सकते हैं। इसी श्रृंखला में आज आपके सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ कार्यक्रम में मौजूद है सीनियर पिरामिड मास्टर Debjani GIri ma'am, जो स्वयं भी ध्यान करती हैं, ध्यान, ध्यान का प्रचार प्रसार भी करती हैं और साथ ही लोगों के जीवन में आने वाली समस्याओं का समाधान करने में भी प्रयास करती हैं। तो चलिए बिना देर के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और स्वागत करते हैं मैम का। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
Thank you.
जी, तो दर्शकों, कार्यक्रम की शुरुआत हो चुकी है। नंबर्स लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होने शुरू हो चुके हैं। यदि आप हमसे अभी कॉल करके कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो अभी फ़ोन मिलाएं, सवाल पूछें और आपके सवालों का जवाब देने के लिए, जैसे कि मैंने बताया, हमारे कार्यक्रम में आज मौजूद है Debjani GIri मैम। मैम, कार्यक्रम की शुरुआत के साथ ही दर्शक बने हुए हैं, तो आइए बात कर लेते हैं।
Yes.
हेलो,
हेलो।
नमस्कार, नाम बताइए अपना।
अ, इंदु बहल।
इंदू जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं लुधियाना।
जी, पूछिए अपना सवाल।
सवाल मेरा यही है कि अध्यात्म में कैसे उन्नति हो सकती है और मैं अपना मेरा लाइफ पर्पस क्या है वो जानना चाहती हूँ।
जी।
मैं एक हीलर हूँ खुद और अ, मैंने पास्ट लाइफ रिग्रेशन भी किया है, लेकिन प्रैक्टिस नहीं होने की वजह से मेरे को ऐसा लगता है कि जैसे एक भूख होती है meditation की, पर मैं कभी भी meditation कर नहीं पाती हूँ, तो रीजन समझ में नहीं आता है।
जी।
तो आप खुद डिसीजन ले रहे हैं ध्यान करने के लिए, इसके लिए तो पहले आपको बहुत बहुत बधाई।
दूसरी बात कि आप आध्यात्मिक लाइन से आगे बढ़ना चाहते हैं, उसमें और गहराई में उतरना चाहते हैं, तो आध्यात्मिक स्पिरिचुअल लाइन मतलब स्पिरिट का रियलिटी को जानना। स्पिरिट मतलब हम खुद है, स्वयं को जानना, अपनी आत्मस्वरूप को जानना, यही हमारी जीवन की खोज है, यही हमारी जीवन की पर्पस है। और इसको जब हम जानने की कोशिश करते हैं तो उसका पहला जो प्रयास हमें करना है वो है ध्यान। जब हम अपने साथ जुड़ेंगे तभी हम अपने प्रति अवेयर हो पाएंगे। जब हम अपने आप के प्रति अवेयर होएंगे तो धीरे-धीरे हमारा भीतर ही हमारी लाइफ का पर्पज छिपा हुआ है, तो वहाँ तक भी हम पहुँच पाएंगे। लेकिन उसके लिए हमें लगातार साधना की आवश्यकता है। बाकी जैसे आपने बोला कि आप हीलर थे, तो अगर थोड़ा सा इसको आप ओपन माइंडेडली समझना चाहेंगे तो हर एक व्यक्ति के जीवन में जो भी चैलेंजेस आता है वो उसकी पास्ट लाइफ के कर्म के हिसाब से इस प्रेजेंट लाइफ में सिचुएशन आता है। तो उस कर्मा को सामना करना ही उसका इस जीवन का धर्म है एंड सामना करके उसको ओवरकम करना, उससे लर्निंग करना ही हर एक व्यक्ति का जीवन का पर्पस होना चाहिए। जब हम उस व्यक्ति का कोई भी चैलेंज को हीलिंग करने की कोशिश करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि हम उसकी लाइफ प्लान में इंटरफेयर करते हैं या उसके कर्म में हम इंटरफेयर करते हैं, जिससे कि हम उसकी कर्म में भी भागीदार बनते हैं एंड उसका इम्पैक्ट भी हमारी लाइफ में आता है, हमारी साधना में आता है। तो इसीलिए हम ध्यान करें, खुद अपने आप को जानें, खुद की लाइफ की पर्पज को जानें एंड उसी ज्ञान को दूसरों को बांटने में जब मदद करेंगे, जब एक व्यक्ति को हम ध्यान सिखा देंगे तो फिर वो व्यक्ति अपनी आप अपने प्रति अवेयर हो जाएगा, अपने जीवन के प्रति अवेयर हो जाएगा एंड अपने जीवन में जो चैलेंजेस है वो उसको ओवरकम करने में सक्षम बन पाएगा। तो आप ये करके देखिए, डेफिनेटली आप अपनी साधना में आगे बढ़ेंगे। साथ-साथ आप हमारी pmc hindi चैनल में बहुत सारे स्वाध्याय है, बहुत सारे सीनियर मास्टर्स की विजडम है, उनको सुनिए, जो स्वाध्याय है उसको सुनिए, जिससे कि आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा। Thank you so much.
जी इंदु जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। हम आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर प्राप्त हुआ होगा। अगले दर्शक हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
हेलो।
नमस्कार, नाम बताइए अपना।
हाँ, मेरा नाम योगिता है, योगिता बोस।
जी योगिता जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैम मैं फरीदाबाद से बात कर रही हूँ।
पूछिए अपना सवाल।
मैम मुझे आनापानसति योग सीखना है, ये meditation सीखना है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं?
जी। जी।
तो योगिता जी, पहले तो ये जो डिसीजन आपने लिया है कि मुझे सीखना है, इसके लिए तो बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन। बाकी हमारी pmc Hindi यूट्यूब चैनल में ध्यान कैसे करना है उसके रिगार्डिंग पूरा पूरा वीडियो है। हमारी वर्कशॉप भी चलती है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड हमारी एक 5 दिवसीय meditation क्षेत्र हो रहा है अक्टूबर 16, 17, 18, 19, 20 ऋषिकेश की पावन भूमि पर गंगा के किनारे स्वामीनारायण आश्रम मुनि की रेती में। वो सारा डिटेल आपको pmc hindi जो नंबर है उसमें जब आप कॉल करेंगे वो सारा डिटेल आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे भी आप आके 5 दिवस ध्यान दिवस में पार्टिसिपेट करके भी ध्यान के बारे में जान सकते हैं। बाकी अभी-अभी मैं आपको ये बता रही हूँ कि ध्यान कैसे करना है। आप अपनी घर में एक ऐसे स्थान को चुने जहाँ पर बैठकर आप आराम से सुकून से बैठ पाएंगे। अपनी दोनों पैर को ऐसे क्रॉस कर लीजिएगा। अगर आप आलती पालती मार के बैठ सकते हैं तो आलती पालती मार के बैठिए। अपनी दोनों हाथों की उंगलियों में उंगलियों को फंसाकर उसको गोदी में रखेंगे और अपनी दोनों आंखों को बंद रखेंगे। जो कमरा आपने चुना हुआ होगा उस कमरे की लाइट को ऑफ कर देंगे। थोड़ा सा एक क्लासिकल इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक चलाएंगे। pmc Hindi यूट्यूब चैनल में भी आपको बहुत सारे म्यूजिक ध्यान के रिगार्डिंग मिल जाएगा, उसके माध्यम से भी आप ध्यान में बैठें और अपनी केवल सहज और स्वाभाविक सांसों को महसूस करना है। जब हम अपनी सांसों के साथ रहते हैं मन शून्य होता है और मन की शून्य अवस्था को ही ध्यान बोला जाता है। तो आप डिटेल जो है हमारी pmc Hindi यूट्यूब चैनल है उसमें आपको मिल जाएगा। जस्ट फॉलो कीजिए एंड सर्च कीजिए, डेफिनेटली आपको और गाइडेंस उसमें से मिल जाएगा। Thank you so much.
जी, तो योगिता जी, जैसे कि मैम ने यहाँ पे ध्यान की विधि आपको बताई है, लेकिन साथ ही आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाएं, PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health, PMC Hindi clips, ये चारों यूट्यूब चैनल हमारे ही हैं, तो आप इन्हें आज ही सब्सक्राइब कर दें। ध्यान कैसे करना है, ध्यान की विधि क्या है, ये मैम ने बताया, लेकिन और गहराई से आप जान सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। और साथ ही यहाँ पे Guided meditation और म्यूजिक meditation की वीडियोज़ भी होंगी जो आपको ध्यान करने में मदद करेंगी। साथ ही मैम ने आपको यहाँ पे महायोग ध्यान कुंभ की डेट्स बताई, 16 से 20 अक्टूबर, तो आप यहाँ भी आ सकते हैं। 16 से 20 अक्टूबर ऋषिकेश में ये आयोजन होने जा रहा है। इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना है हमारी वेबसाइट पे जाके। हमारी वेबसाइट है M Y D K India O R G. सबसे पहले आप आज जाइए, रजिस्ट्रेशन करिए, फॉर्म फिल करिए, आपको बाद में व्हाट्सएप से जोड़ा जाएगा जहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट्स प्राप्त होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो, हेलो, नमस्कार, नाम बताइए अपना।
हेलो। नमस्कार, अ, मैं निकिता त्रिवेदी बात कर रही हूँ अहमदाबाद से।
जी निकिता जी, बहुत बहुत स्वागत है निकिता जी, पूछिए अपना सवाल।
अ, मैडम मैं उज्जैन गई थी और फिर अभी अ, धर्मपुर गई थी।
जी।
मैं तब से जुड़ी हूँ और तब से मुझे ध्यान में इंटरेस्ट आया है और मैं करती हूँ। और अभी जो सोहम था उसमें भी थी मैं।
जी।
तो मुझे वहीं से मतलब इंटरेस्ट हुआ है कि मैं बच्चों को सिखाऊं, तो मैं एक्चुअली बच्चों को सिखा रही हूँ। गुरु पूनम से मैंने स्टार्ट किया है।
जी।
बच्चे बैठते भी है, लेकिन अब मैं और आगे क्या करूं उनके लिए कि जो उनको ज़्यादा इंटरेस्ट आए, वो ध्यान कर सके, मैं क्या हेल्प कर सकती हूँ उनकी। मुझे एक्चुअली कुछ करना है, बस यही बड़ा क्वेश्चन है अभी।
जी।
कितनी साल के बच्चे होंगे मैडम वो लोग जो जिनको आप सिखा रहे हैं?
पाँच साल के बच्चे आते हैं और फिफ्थ क्लास तक के बच्चे आते हैं मेरे पास अभी।
ओके,
मेरे फ्लैट में जो आजू बाजू हैं वो सब बच्चे आते हैं।
तो बहुत बढ़िया है, आप ध्यान सीखकर सेवा में आगे बढ़ चुके हैं, उसके लिए तो बहुत बहुत बधाई आपको। तो अभी जैसे बच्चे जो होते हैं ना, उनको ज़्यादा समय ध्यान में बैठाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो हमेशा प्रेजेंट मोमेंट होते हैं। तो पाँच साल के जो बच्चे हैं उनका तो माइंड जैसे है ही नहीं, वो हमेशा वर्तमान स्थिति में होते हैं। तो पाँच साल के बच्चा मतलब पाँच मिनट अगर वो ध्यान करेंगे तो डेफिनेटली वो बेनिफिटेड होएंगे। एंड जैसे जैसे जितना एज आपको पता ही होगा, जितना हमारा उम्र है उतना मिनट कम से कम हमें ध्यान करना चाहिए। साथ साथ उनके पेरेंट्स को भी डेफिनेटली बोलिए ध्यान करने के लिए। जब बच्चे ध्यान करते हैं एंड पेरेंट्स ध्यान करते हैं, तब दोनों में एक कोऑर्डिनेशन अच्छा बनता है, एक सिंक्रोनाइजेशन बनता है, एक अच्छा कम्युनिकेशन बनता है, जिससे कि बच्चे को और आगे जाने में मदद मिलता है। तो बस अगर आप इसको पहले इन लोग, ये जो बच्चे आप सिखा रहे हैं, इनको एक एक्सपेरिमेंट बेसिस में सिखाइए और उनका क्या रिजल्ट हो रहा है, आपको कैसे पता चल रहा है कि इनका इम्प्रूवमेंट क्या हो रहा है, वो जो डाटा है उसके पास रख के आप और पेरेंट्स को इनके बारे में बताते हुए बोल सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं कि बच्चों को जब हम ध्यान सिखाते हैं तो वो कैसे अपना जीवन का गाइड खुद बनते हैं, खुद डिसीसन लेते हैं, खुद जान पाते हैं कि हमें किस रास्ते में जाना है और किस रास्ते में नहीं जाना है। तो इस तरह का जो क्लैरिटी जब आप लेके पेरेंट्स से बात करेंगे तो पेरेंट्स मोटिवेट होएंगे खुद करने के लिए और अपनी बच्चों को भी ध्यान सिखाने के लिए। आप और भी कर सकते हैं, जैसे स्कूल्स वगैरह है तो वहाँ पे भी जाके आप pssm के माध्यम से, pmc hindi के थ्रू जाके आप वहाँ पे भी बात कर सकते हैं कि हमारा एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे हम माइंडफुल ब्रेथ सिखाते हैं एंड ध्यान के माध्यम से क्या-क्या बेनिफिट होता है, आप उनकी, उनको उस बारे में बताते हुए वहाँ पे भी जाके आप ध्यान सिखा सकते हैं। करने के लिए मैडम बहुत कुछ है, बस एक स्टेप आगे बढ़ाते जाइए, एक एक स्टेप, फिर ऑटोमेटिकली रास्ता खुलता जाएगा। Thank you so much.
जी निकिता जी, बहुत ही सराहनीय कार्य आप कर रहे हैं और जैसे कि मैम ने बोला करने के लिए बहुत कुछ है, तो मैम ने यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, तो आप एक एक स्टेप आगे बढ़ाते जाइए और रास्ता आपके लिए खुलता जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक भी जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो। हेलो।
हेलो। हाँ जी मैम।
नमस्कार मैम, पहले टीवी की वॉल्यूम धीरे कर लीजिए।
हाँ बिल्कुल।
जी बताइए अपना नाम और कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हाँ बोलिए मैम। मैम मैं शुचि गुप्ता हूँ, गुड़गांव से बोल रही हूँ।
जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, पूछिए अपना सवाल।
हाँ मैम, मेरे पापा है सेवेंटी एट ईयर्स के।
जी।
हाँ, तो वो जब ध्यान लगाते हैं ना, उनकी उंगलियां और हथेली में दर्द होता है।
जी।
हाँ जी।
मैम आप क्या पूरा परिवार ध्यान करता है या सिर्फ पापा ध्यान करते हैं?
नहीं, सिर्फ पापा ही करते हैं।
तो पहले तो पूरा परिवार बैठ के ध्यान कीजिए, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं, एक दूसरे को समझ सकते हैं, एक दूसरे को हाथ पकड़कर जीवन में हर चैलेंजेस को ओवरकम कर सकते हैं। इसलिए हर पु-, परिवार में हर एक व्यक्ति को ध्यानी बनना चाहिए। बाकी दूसरी बात, जैसे पापा का उंगलियों में दर्द होती है, तो जब हम ध्यान करते हैं तो ब्रह्मांड की शक्ति हमारे भीतर उतरता है एंड वो हमारी एनर्जी बॉडी में ही उतरता है, जिसमें बहत्तर हजार नाड़ियाँ हैं और सेवन एनर्जी सेंटर है। हमारी नेगेटिव थॉट्स और पास्ट लाइफ की कर्म की वजह से ये सारी नाड़ी मंडल बंद पड़ा है। जब हम ध्यान करते हैं तो ये नाड़ी मंडल ओपन होने लगता है या खुलने लगता है, तभी हमें दर्द की अनुभूति होती है। तो ये स्वाभाविक है एंड वो सही ढंग से ध्यान कर पा रहे हैं, ये भी उसका इंडिकेशन है। Thank you so much.
जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगी कि हमारे यूट्यूब चैनल पर स्पिरिचुअल रियलिटी नाम से एक मूवी है, आप वो ज़रूर देखिएगा। और यदि अभी तक यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चारों YouTube channel PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health और pmc Hindi क्लिप्स को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगले दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हाँ जी मैम, मैं सोनिया बोल नमस्कार, सोनिया बोल रही हूँ तेलंगाना से।
नमस्कार मैम। सोनिया जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, बताइए अपना सवाल।
तो मैम मेरे को ना एक्चुअली ध्यान करते हुए लगभग एक साल हो गया है।
जी।
और तो मुझे ये नहीं पता कि ध्यान कैसे आया, कि पिछला मेरा कोई छूटा हुआ था या कैसे आया, जहाँ कोई करता नहीं था घर में, कोई फैमिली में, तो ये मेरी लाइफ में कैसे आया, तो ये मुझे पूरी जानकारी चाहिए कि ये सब क्या है।
जी, बहुत ही अलग क्वेश्चन आया मैम आज।
तो सोनिया जी, पहले तो बधाई आपको कि आपकी जीवन में ध्यान अपने आप आया है।
ओके।
तो ये अपने आप नहीं आया है, ये जो जीवन हम सोच रहे हैं कि अभी का है, ये अभी का नहीं है, ये कई जन्मों का जीवन की प्रक्रिया है जो आज हम आके पहुँचे हैं। कई जन्मों से हम इस संसार में आते आ रहे हैं। तो पिछली लाइफ में हमारी यात्रा जहाँ पे छूट गया था, छूट जाता है, वहीं से फिर से इस प्रेजेंट लाइफ शुरुआत होती है। अगर आपने पास्ट लाइफ में ध्यान किया होगा तो इस प्रेजेंट लाइफ में वहीं से शुरुआत हो रहा है। तो उसमें, उसमें सोचना क्या, ये अच्छी बात है, इसमें ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, इसमें माइंड को बिल्कुल आने ना दें। एंड बुक्स पढ़िए, स्वाध्याय कीजिए और ध्यान सिखाना शुरू कीजिए और आगे बढ़िए। जो हमारी pmc Hindi यूट्यूब चैनल है उसमें बहुत सारे स्वाध्याय है। एंड पहला बुक जो पढ़ना है आपको वो है ऑटोबायोग्राफ ऑफ योगी, परमहंस योगानंद जी का बुक है ये। एंड हमारी एक बाई मंथली मैगजीन आती है जिसका नाम है ध्यान जगत मैगजीन, उसको सब्सक्राइब कीजिए, पढ़िए। जितना हम पढ़ेंगे, स्वाध्याय करेंगे, उतना हमें ध्यान के बारे में, अपने जीवन के बारे में, ध्यान और अपने जीवन में क्या कनेक्शन है उसके बारे में धीरे-धीरे क्लैरिटी आती जाएगी। और हमारे बहुत सारे वर्कशॉप होते हैं pmc hindi में, उसको भी ज्वाइन कीजिए, जिससे कि आप और तेज़ी से अपनी ध्यान की यात्रा में, अपने जीवन की यात्रा में आगे बढ़ पाएंगे। Thank you so much.
जी, तो मैम ध्यान आप करते ही हैं, ध्यान के साथ साथ जैसे मैम ने बोला कि स्वाध्याय को भी अपनाएं, स्वाध्याय भी करें और दो बुक्स मैम ने आपको शुरुआती अपनी शुरुआत करने के लिए रिकमेंड करी है, जैसे ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी और पिरामिड ध्यान जगत मैगजीन। इन दोनों बुक से आप अपना स्वाध्याय शुरू करें और देखेंगे कि आप जो प्रश्न का उत्तर ढूंढ रहे हैं वो आपको प्राप्त होगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
हेलो,
नमस्कार, नाम बताइए अपना।
नमस्कार, आत्मावंदन। मैं निकेता बात कर रही हूँ अहमदाबाद से। अ, अभी बात किया था, लेकिन वो स्कूल में बच्चों के साथ जाके मुझे कैसे ध्यान सिखाना चाहिए, वो एडवाइस चाहिए थी प्लीज।
जी निकिता जी।
मैं स्कूल में जाके क्या कर सकती हूँ? और दूसरा क्वेश्चन है कि मैं ये जो ओल्ड एज होम है वहाँ जाके क्या सेवा कर सकती हूँ, ये, ये जो एज वाले अम्मा लोग हैं उन सबके लिए।
जी।
पहले तो मैडम आपको स्कूल में जाके जो प्रिंसिपल है उनसे बात करनी है। बात करके आप बात कर सकते हैं कि ध्यान करने से बच्चों का क्या बेनिफिट होगा। जैसे कि हमारी जो सोच बूझ की शक्ति है वो बढ़ती है, कंसंट्रेशन जो है वो बढ़ती है, मेमोरी कैपेसिटी बढ़ती है। तो इस एंगल से पहले आपको जो प्रिंसिपल है स्कूल में उनसे बात करनी पड़ेगी कि हमारी ये इतना साल का ऑर्गेनाइजेशन है, ऑलरेडी हमारी हम लोग ध्यान सिखा रहे हैं, उसका बेनिफिट हम देख रहे हैं, चालीस साल का ऑर्गेनाइजेशन है, वो सारा आप जाके इन्फॉर्मेशन जब स्कूल में जाके प्रिंसिपल से बात करेंगे तो मुझे एक दिन दीजिए पहले अपनी बात को रखने के लिए और पाँच मिनट ध्यान सिखाने के लिए। जब वो एग्री होएंगे ऑटो, या तो पहले उनको ये भी आप बोल सकते हैं पहले आप ये ध्यान को पाँच मिनट कीजिए, आपको कैसा लग रहा है, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली आप अपने स्कूल में हमारे लिए ऑर्गेनाइज कीजिए। तो अप्रोच ऐसे जब हम करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो लोग डेफिनेटली सुनेंगे। हम हमेशा मिराकुलस थॉट लेके जाएंगे कि मैं स्कूल में प्रिंसिपल को ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ और वो सुन भी रहे हैं और मैं उन स्कूल में जाके ध्यान सिखा रही हूँ। इसी एटीट्यूड के साथ एंड परफेक्ट इन्फॉर्मेशन के साथ जब हम जाके स्कूल में बात करेंगे तो डेफिनेटली एक स्कूल, फिर दूसरा स्कूल, फिर तीसरा स्कूल, ऐसे करके हम ध्यान सिखा सकते हैं। बाकी रहा ओल्ड एज की, वहाँ पे भी जाके जो ओल्ड एज के लोग होते हैं ना, जो ओल्ड एज होम में रहते हैं, वो बहुत परेशान हैं। वो अपनी घर को छोड़ के जब आते हैं तो खुशी से नहीं आते हैं, वो उनको मजबूरी में आना पड़ता है। लेकिन उनको कर्मा नहीं पता कि हम कोई ना कोई लाइफ में कुछ ना कुछ चैलेंज ऐसे किए हैं, ऐसे कर्म किए हैं जिसकी वजह से हमें ये परिस्थिति आता है। लेकिन हम जाके उनको डायरेक्ट कर्म की बात नहीं कर सकते। हम उनकी जो माइंड है वो स्टेबल होने के लिए उनको हम पहले ध्यान सिखाएंगे। एंड सिर्फ ये फिजिकल लाइफ में तो वो स्वस्थ होंगे ही होंगे, क्योंकि जब वो मेंटली इमोशनली स्ट्रांग होंगे ध्यान के माध्यम से तो फिजिकली तो स्ट्रांग होंगे ही। इसके अलावा भी जब हम ओल्ड एज लोगों को ध्यान सिखाते हैं तो क्या होता है कि नेक्स्ट लाइफ टाइम जब उनका आता है तो वो बचपन से ही ध्यानी बनते हैं, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन, ये ध्यान उनको इस लाइफ में जाते जाते मिल गया, तो उनका जो शुरुआत होगा नेक्स्ट लाइफ टाइम में वो ध्यान से ही होगा। तो बहुत अच्छा काम आप सोच रहे हैं करने के लिए, एक स्टेप आप उठाइए, देखिए डेफिनेटली ऑटोमेटिकली धीरे धीरे, जैसे कि मैंने बोला, रास्ता खुलता जाएगा। ब्रह्मर्षि पितामह patriji बोलते हैं हमेशा, work is waiting for you, काम आपके लिए हमेशा इंतजार कर रहा है। करोड़ों लोग राह देख के बैठे हैं कब कोई आए और हमारे जीवन में वो एक नया नया किरण लेके आए।
तो हम जाएं, वो लोग कौन हैं हमें नहीं पता, लेकिन हमें इसलिए patriji घर घर में घूमने के लिए, गली गली में घूम के ध्यान प्रचार करने के लिए प्रेरित किए हैं एंड करोड़ों पिरामिड मास्टर ये काम कर रहे हैं। तो आपको तो बहुत बहुत बधाई। Thank you so much.
जी निकिता जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जी तो दर्शकों, मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहूँगी, इस कार्यक्रम में हमने आपको पहले भी बताया और बहुत समय से हम बताते आ रहे हैं, यूट्यूब पर भी हम प्रमोशन करते आ रहे हैं, टीवी पर भी हम प्रमोशन करते आ रहे हैं कि pssm और pmc hindi 16 से 20 अक्टूबर तक महायोग ध्यान कुंभ का आयोजन करने जा रहा है ऋषिकेश में। 16 से 20 अक्टूबर तक इसका आयोजन होगा। आप वहां आ सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा M Y D K India dot O R G पर। इस महायोग ध्यान कुंभ में आपको बहुत सारा लाभ प्राप्त होगा। आप वहां आएंगे, सामूहिक चेतना का लाभ आप प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि 10,000 से भी ज़्यादा लोग इस बार इस महायोग ध्यान कुंभ में जुड़ने वाले हैं। कुंभ यानी कि साधकों का मेला, तो इस महायोग ध्यान कुंभ में ध्यानियों का मेला होगा। बहुत सारे सीनियर पिरामिड मास्टर्स आएंगे, उनकी गाइडेंस आपको प्राप्त हो पाएगी, बहुत सारे लोगों का एक्सपीरियंस आप सुन पाएंगे। गंगा के किनारे प्रकृति की गोद में आप ध्यान करेंगे और जब हम प्रकृति के करीब रहकर ध्यान करते हैं तो हमें कुछ करना नहीं पड़ता, ध्यान हमारा सरल सहज खुद ही लग जाता है। तो ज़रूर आइएगा, 16 से 20 अक्टूबर M Y D K India dot O R G पर आपको जाना है, रजिस्ट्रेशन करना है, फॉर्म फिल करना है, आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा और लेटेस्ट अपडेट्स आप वहां पे प्राप्त कर पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मैम, अगले दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो
जी।
जी, नमस्कार
मैं सरला बो हाँ जी नमस्कार जी, मैं दिल्ली से सरला बोल रही हूँ।
सरला जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, पूछिए अपना सवाल।
एक्चुअली मुझे ना, मैं जैसे घर में डेली पूजा पाठ दोनों टाइम करती हूँ, चैंटिंग भी करती हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मुझे इससे आगे आगे क्या करूँ कि मुझे मैं परमात्मा की तरफ जा सकूँ। मुझे कुछ भी नहीं पता, मतलब आगे मेरे ब्लैंक है। चाहती बहुत बहुत कुछ करना हूँ, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आता मुझे क्या करना है। हाँ जी।
जी।
और मैं ध्यान वगैरह में उतरना चाहती हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता इसके लिए क्या करना है।
तो सरला जी, आपने अभी तक ध्यान शुरू किया है या नहीं किया है?
मैं मतलब मुझे नहीं पता कि भाई मुझे क्या करना है। बैठती हूँ दो तीन मिनट ऐसे जैसे भगवान की जैसे पूजा करते हैं उस टाइम में मैं बैठती हूँ करने के लिए, दो चार मिनट ही बैठ पाती हूँ, तो मुझे नहीं पता कि मुझे एक्चुअली स्टार्ट कैसे करना है।
हम्म,
लेकिन मैं इसके लिए काफ़ी सारी किताबें भी पढ़ती हूँ, लेकिन सारे दिमाग के ऊपर से जाती हैं, कुछ समझ में नहीं आता है मुझे क्या करना है। लेकिन मेरी इच्छा है कि मैं इस तरफ बढ़ूँ।
कोई बात नहीं, आपकी इच्छा है तभी आप pmc hindi के साथ, pssm के साथ जुड़ चुके हो।
आपको, आपकी बात वो परमेश्वर, वो परमात्मा, वो ब्रह्मांड सुन रहा है, इसीलिए आप इस चैनल के साथ भी जुड़ चुके हो। तो उसके लिए बिल्कुल निराश ना होकर ये ऑलरेडी ये रास्ता खुल चुका है आपके लिए, तो इसके लिए तो बहुत बहुत बधाई है आपको। तो हम जो चाह रहे हैं वो सही चाह रहे हैं और आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, इसके लिए बहुत बहुत बधाई। बाकी pmc Hindi, pssm हमेशा यही काम ही तो कर रहा है कि हर एक व्यक्ति ये संसार में ध्यानी बने, शाकाहारी बने। तो इसके लिए आप हमारे pmc Hindi यूट्यूब चैनल में ध्यान कैसे करना है वो अगर आप सर्च करेंगे तो आपको डेफिनेटली वीडियो मिल जाएगा। नहीं तो हमारी रात प्रत्येक दिन रात को 10 से 11 बजे रात्रि ध्यान होता है, जिसमें हर एक मास्टर, एवरीडे के मास्टर आके ध्यान कैसे करना है वो बात बताते हुए एक घंटा ध्यान करवाते हैं। तो डेफिनेटली रात को 10 बजे आज ही आप हमारे साथ जुड़े। उससे पहले ध्यान कैसे करना है मैं आपको बता देती हूँ। रात को जब 10 बज जाएगा उससे पहले आप अपनी घर में एक ऐसे कमरे को चुनिएगा जहाँ पे एक घंटे के लिए आप सुकून से बैठ सके और कोई उसमें डिस्टर्बेंस ना करे। और उस कमरे की लाइट को ऑफ कर दीजिएगा या कम कर दीजिएगा। अपने साथ एक पानी की बोतल भी रखिएगा। ध्यान के दौरान जब आपको प्यास लगेगा या घबराहट होगा तो बिना आंख खोले आप उस बोतल को पानी पी सकते हैं और ध्यान से पहले थोड़ा सा पानी पी लीजिएगा। जब आप बैठेंगे तो आप कहीं पर भी बैठ सकते हैं, बिस्तर के ऊपर बैठ सकते हैं, सोफे के ऊपर बैठ सकते हैं, नीचे बैठ सकते हैं, जहाँ पर आपको कंफर्टेबल होगा वहाँ पर बैठ जाएंगे। अगर आप आलती बालती मार के बैठ सकते हैं तो वैसे बैठिएगा, नहीं तो अपनी दोनों पैर को ऐसे क्रॉस करके बैठिएगा और अपनी दोनों हाथों की उंगलियों में उंगलियों को ऐसे फंसा के उसको हल्के में गोदी में रखिएगा और अपनी दोनों आंखों को कोमलता से बंद करिएगा और अपनी स्वाभाविक सांसों को महसूस कीजिएगा। और सांसों के साथ रहते रहते बहुत सारे विचार आएंगे, लेकिन उन विचारों को हटाते हुए हमें अपनी सांसों के साथ बार-बार जुड़ना है। जब हम इसको बार-बार प्रैक्टिस करेंगे और लगातार 40 दिन तक करेंगे तो पाएंगे कि हमारे मन में जो विचार चल रहा था वो धीरे-धीरे कम हो रहा है। फिर तो ये यात्रा अनंत काल की यात्रा चली ही जा रहेगा एंड धीरे-धीरे आप अनुभूति करेंगे कि ध्यान की शक्ति क्या है, ध्यान से क्या मिलता है, वो मैं आपको नहीं बताऊंगी, वो आप खुद जानेंगे कि क्या ध्यान के माध्यम से मैं अपने आप को समझ पा रही हूँ, आगे बढ़ पा रही हूँ, क्या वो परमात्मा का मैं करीब होती जा रही हूँ। ये सभी अनुभूतियाँ आप ही के होंगे, लेकिन इसके लिए हमें अपनी समय से एक घंटा समय निकाल कर अपने साथ बैठना पड़ेगा। तो आप आज ही बैठिए रात को 10 बजे। Thank you so much.
जी, तो मैम जैसा कि यहाँ पे मैम ने आपको बताया कि आज रात को ही 10 से 11 आप ध्यान में जुड़ सकते हैं हमारे रात्रि ध्यान में टीवी के माध्यम से। इसका अगर आपके घर में टीवी नहीं है, आप यूट्यूब के 24/7 लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। pmc hindi TV जो यूट्यूब चैनल है उस पर आप देखेंगे कि 24/7 का लिंक उपलब्ध है, वहाँ से जुड़ सकते हैं। इसके साथ ही pmc hindi और pmc hindi टीवी के यूट्यूब चैनल्स पर और भी बहुत सारी ध्यान की वीडियोज़ हैं। अगर आप लाइव नहीं भी जुड़ पाते हैं रात्रि 10 बजे तो आप किसी भी समय ध्यान कर सकते हैं, ध्यान से जुड़ सकते हैं। ध्यान का कोई समय नहीं है, जब आपके पास टाइम हो तब आप ध्यान कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
और, और एक बात मैं बताना चाहूँगी, जैसे कि आप दिल्ली के हैं तो pmc hindi चैनल से नंबर लेके दिल्ली के बहुत सारे मास्टर्स हैं तो उनके साथ संपर्क कीजिए। कोई भी एक सेंटर में फिजिकली जाके भी आप ध्यान सीख सकते हैं। Thank you so much.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपका। अगले दर्शक हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
हेलो।
नमस्कार सर, नाम बताइए अपना।
नमस्कार मैम, मेरा नाम नीरज कुमार है।
नीरज जी कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं पंजाब से कर रहा हूँ।
पूछिए अपना सवाल।
मैम मैंने ये पूछना था कि ध्यान करना कैसे है कि, कि ध्यान करने के लिए कोई गुरु होना जरूरी है, मंत्र जैसे गुरु मंत्र हो गया ध्यान करने के लिए।
जी।
तो ध्यान का मतलब पहले ध्यान करने से पहले समझना होगा। ध्यान का मतलब है मन की निर्विचार स्थिति। मन की निर्विचार स्थिति को प्राप्त करने के लिए हमारा एक ही गुरु है, वो है हमारी श्वास। जब हम, जब हम अपनी सांसों के साथ एक होंगे, अपनी सांसों को ही अपनाएंगे, अपनी सांसों को ही महसूस करते रहेंगे, तो ऑटोमेटिकली हमारी मन शांत होगा। जब मन शांत होगा तो धीरे-धीरे शून्य भी होगा, और जब शून्य होगा तब ऑटोमेटिकली ध्यान घटित होगा। तो उसके लिए कोई देहधारी गुरु की आवश्यकता नहीं है, आपकी श्वास ही आपके गुरु है। Thank you so much.
जी, तो सर जैसा कि मैम ने बोला कि आपकी सांस ही आपकी गुरु है, तो आप ध्यान से जुड़ जाइए, अपनी आंखों को बंद कीजिए, हाथों को क्रॉस कीजिए, पैरों को क्रॉस कीजिए। और भी अगर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, वहाँ पे आपको विधि भी मिलेगी और ध्यान आपको कैसे करना है, जैसे निर्देशित ध्यान, Guided meditation की वीडियोस और म्यूज़िक meditation की वीडियोस भी आपको मिलेगी। तो उसके माध्यम से अपने ध्यान को शुरू करें। 40 डेज़ ध्यान का चैलेंज लेकर, संकल्प लेकर आप ध्यान शुरू करें और 40 डेज़ के बाद अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगले दर्शक जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
Hello ma'am,
नमस्कार, नाम बताइए अपना।
मेरा विशाखा नाम है मैम,
विशाखा जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं गुजरात से मैम।
पूछिए अपना सवाल।
मैम आपका meditation पे वो पिरामिड सेंटर मैंने ढूंढा, बट हमारे गांधीधाम में तो नहीं है मैम। अहमदाबाद, नवसारी, वडोदरा इस साइड है ना, भुज हमारे आसपास थोड़ा सिटी टाइप थोड़ा भुज है मैम, वहाँ पे भी नहीं है। वहाँ थोड़ा एक्चुअल वहाँ जाके थोड़ा प्रैक्टिस सीखे साथ में, तो इसीलिए। और मैं जब पूजा पाठ पहले करती थी तो मुझे बहुत अनुभव होते थे मैम, माना ये से meditation नहीं पता था, बट अंदर से जो आवाज़ आती है ना, शांत बैठो तब भी वैसा होता था। फिर मैं वो ऐसी बत, वो जो अनुभव होते तो बताया मत करो, ये भी मुझे वार्निंग दी जा रही थी, बट मैंने ना पेट में बात पची ही नहीं, मैं बताना शुरू कर दिया ऐसा हो रहा है, इस, इसकी आवाज़ सुनाई दी, इसने ऐसा कहा, तो फिर बाद में आवाज़ें बंद हो गई मैम, जो खासकर देवी देवताओं की थी मैम, माना जो मैं जिनसे मैं जिनसे जुड़ पाती थी ना सोच सोच के ऐसा, अभी वो ना तो कनेक्शन बन पा रहा है, ऐसे ब्लैक मैजिक जैसा हो रहा है जिसको भी बताया मैंने, और जो लोग मोबाइल हैक हो जाता है वो पर फिर मैंने छोड़ दिया। अभी मैंने सोचा ये meditation वाला ही रास्ता अपनाना पड़ेगा, ये पूजा पाठ करके अब मुझे नहीं लगता पहले जैसा अनुभव होगा, ध्यान में बैठना ये सब करना पड़ेगा मैंने सोचा। तो फिर ये तो सिर्फ पिरामिड सेंटर तो है नहीं, और बहुत ओवर थिंकिंग चलती है मैम, ससुराल वालों की परेशानी की वजह से मैं भगवान की तरफ जुड़ी मैम। मना ये लोग मना इतना सारा दहेज लिए, फिर भी मेंटली फिजिकल टॉर्चर हो रहा है, कोई सुन नहीं रहा है, मैके वाले भी हाथ ऊपर कर दिए दहेज देके, वो लोग भी लेके बैठ गए, कोई सुन ही नहीं रहा है। तो अकेले बैठ के करे क्या, इधर उधर भटकने से अच्छा है भगवान की पूजा में मन लगाया था, अब वो भी नहीं लग पा रहा है। फिर मैंने अभी करूँ क्या सोचा, फिर मैंने सोचा अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन कराऊँ तो पैसे तो लगेंगे, तो क्या करे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। मैंने क्या ऐसा किया है, मैंने किसी का तो बुरा किया नहीं, पर इतना क्यों दर्द मिल रहा है, आधी उम्र बीत गई, फोर्टी ईयर आप क्रॉस कर रहे हैं मैम।
जी विशाखा जी।
तो विशाखा जी, लॉर्ड्स, बहुत सारे प्रश्न हैं आपका। बहुत सारे प्रश्न के लिए पहले तो शांत होना पड़ेगा। बहुत सारे प्रश्न के उत्तर पाने के लिए पहले शांत होना पड़ेगा। शांत होने के लिए हमें ध्यान को अपनाना पड़ेगा। अगर हमारे आसपास कोई सेंटर नहीं है तो कोई बात नहीं, हम pmc Hindi यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़कर भी ध्यान कर सकते हैं। बहुत सारे वीडियोस हमारी है जहाँ पे बताया जा रहा है कि कैसे ध्यान करना है। ध्यान आनापानासति ध्यान बहुत आसान है। आप अपनी घर में एक ऐसे स्थान को चुने जहाँ पर आपको सुकून मिलता हो, आराम से आप एक घंटा बैठ पाए। अपनी दोनों पैर को क्रॉस रखिएगा ऐसे, नहीं तो आलती पालती मार के बैठिएगा। अपनी दोनों हाथों को ऐसे क्रॉस रख के उसको गोदी में रखिएगा और अपनी आंखों को कोमलता से बंद कीजिएगा।
शांत होके आंखों को बंद करके सिर्फ अपनी स्वाभाविक सांसों को महसूस करना है, ऑब्जर्व करना है। एक घंटे की एक म्यूज़िक आप चला दीजिए, जो म्यूज़िक आपको pmc Hindi यूट्यूब चैनल में भी मिल जाएगा। तो सेंटर नहीं है तो नहीं है बोल के हम ना सोचे, pmc Hindi चैनल के माध्यम से जुड़कर भी हम ध्यान कर सकते हैं। अभी अभी जैसे मैंने बताया था कि हमारी रात को रात्रि ध्यान एवरीडे होता है, रात को 10 से 11 बजे, आप हमारे साथ वो भी जुड़ कर कर सकते हैं। और अपने जीवन में कोई भी चैलेंज आता है तो उसके लिए हम ही जिम्मेदार हैं। अगर हमें लगता है कि हमने इस लाइफ में तो कोई अन्याय नहीं किया, लेकिन ये जो जीवन है हमारा, ये हमारा एक ही जीवन नहीं है, इससे पहले कई जीवन हम जी चुके हैं, कई सारे कर्म हम कर चुके हैं। तो पिछले जन्म का कर्म का नतीजा ही हमारी इस वर्तमान के जीवन में प्रतिफलित होता है। तो इसीलिए इस बात को समझने के लिए हमें ध्यान चाहिए। और pmc Hindi में भी कर्मा रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोस है, बुक्स है, उसको भी सुनिए और वर्कशॉप के माध्यम से जुड़िए और अपने जीवन में आगे बढ़िए। Thank you so much.
जी, तो विशाखा जी आशा करते हैं कि जैसे मैम ने बोला इतने सारे प्रश्नों के लिए आपको शांत होने की ज़रूरत है, तो सबसे पहले शांत होने के लिए मैम ने आपको बताया कि ध्यान करें, ध्यान कैसे करना है, ध्यान से कैसे जुड़ना है, अभी मैम ने आपको बताया। तो हमारे यूट्यूब चैनल्स को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health, PMC Hindi clips, इन चारों यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जो जो आपने प्रश्न यहाँ पे पूछे हैं उन सभी प्रश्नों के जवाब आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्राप्त हो सकते हैं। साथ ही आपने पिरामिड सेंटर की बात की और ये बोला कि पिरामिड आपके नियर बाय क्षेत्र में कहीं पर भी उपलब्ध नहीं है, तो आप घर बैठे भी पिरामिड्स मंगवा सकते हैं हमारी वेबसाइट ऊर्जा फाई डॉट कॉम से। आप चाहते हैं कि पिरामिड का उपयोग करके ध्यान करें तो वहाँ से आप अपने लिए हेड कैप मंगवा सकते हैं और उसे यूज़ करके आप ध्यान कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैं अपने दर्शकों को भी बताना चाहूँगी कि यदि आप भी घर बैठे पिरामिड्स मंगवाना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट ऊर्जा फाई डॉट कॉम पे जाएं। यहाँ पे ना केवल आपको हेड कैप प्राप्त होगी, यदि आपकी बॉडी में कहीं पर पेन है और आप उसकी पिरामिड्स के माध्यम से हीलिंग करना चाहते हैं तो आप वो भी मंगवा सकते हैं। जैसे eye pyramid, knee pyramid, back pyramid, कई तरह के पिरामिड्स वहाँ पे अवेलेबल हैं। आपको किस पिरामिड की ज़रूरत है उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट पे जाना होगा ऊर्जा फाई डॉट कॉम। और यदि आप अपने नज़दीकी क्षेत्र में पिरामिड सेंटर को ढूंढ रहे हैं तो उसके लिए आप हमारी website W W W dot P M C Hindi dot com पे जाएं। वहाँ पे आपको एक सेक्शन प्राप्त होगा पिरामिड meditation सेंटर्स का। वहाँ पे आप देखेंगे कि आपके नज़दीकी क्षेत्र में कौन-कौन से पिरामिड्स अवेलेबल हैं। यदि आपको लगता है कि वहाँ से आपको जानकारी नहीं प्राप्त हो पा रही तो वहाँ पे नंबर्स भी मौजूद होंगे, आप उस पर कॉल करके भी अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैम अगले दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं।
Yes.
Hello,
Hello,
नमस्कार, नाम बताइए अपना।
ए, मैं मेरा नाम है नीरज कुमार।
नीरज जी, अभी शायद आपसे बात हुई थी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं पंजाब से।
अभी शायद आपसे बात हुई थी, आपका, आपको आपके प्रश्न का उत्तर नहीं मिला?
हाँ। नहीं, मैं ना फोन कट गया था इसके लिए।
जी, तो आपका प्रश्न वही है जो आपने पहले पूछा था।
हाँ जी, फिर मैंने एक बात और पूछनी थी कि मतलब कि ध्यान और हम उस ईश्वर को कैसे जान सकते हैं, अपने भीतर या बाहर? कि मोक्ष पाने के लिए ध्यान ही करना जरूरी है या मंत्र भी कोई?
जी, आपने जो पहला प्रश्न पूछा था उसका उत्तर मैम ने दिया था, तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो वीडियो है ये अपलोड होगी बाद में हमारे PMC Hindi TV YouTube channel पर, तो उसका उत्तर आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। और जो दूसरा प्रश्न आपने पूछा है मैम, मैं चाहूँगी उसका उत्तर आप दें।
पहले तो भगवान कहाँ मिलेगा, किधर मिलेगा, उसको समझने के लिए पहले 40 डेज ध्यान कीजिए, फिर जाके हम आपसे बात करेंगे। Thank you so much.
जी, तो नीरज जी ध्यान से सबसे पहले आप जुड़िए। ध्यान की विधि यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्राप्त हो सकती है। मैम ने भी इस कार्यक्रम में बहुत बार बताई है कि कैसे ध्यान करना है, तो ध्यान से आप जुड़े। 40 डेज़ ध्यान का, जैसे बोला था कि 40 डेज़ का संकल्प लेके ध्यान करें और 40 डेज़ के बाद ही आप हमारे साथ जुड़िएगा, अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करिएगा। अगले दर्शक हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
कब तक बात होगी?
हेलो
बात कब तक होगी?
सर, आप लाइव जुड़ चुके हैं। एक बार अपनी टीवी की वॉल्यूम को आप धीरे कर दीजिए और अपना नाम हमें बता दीजिए।
नाम कश्मीरी लाल,
कहाँ से बात कर रहे हैं?
नोएडा से।
ठीक है, टीवी की वॉल्यूम सर धीरे कर लीजिए।
अभी तो बाजार है। लो जी, हेलो।
जी, पूछिए अपना सवाल।
हाँ जी, नमस्कार जी।
नमस्कार।
ए, हाँ, मैं, मेरा ठीक है, ठीक। हाँ, मेरा नाम कश्मीरी लाल है। मैं नोएडा से, नोएडा से पूछ बोल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि जो आपके पिरामिड हैं उनका क्या लाभ है?
जी।
पहले तो बहुत बहुत बधाई अगर आप ध्यान कर रहे हैं तो। अगर हम ध्यान के दौरान पिरामिड की आपको पहनकर ध्यान करते हैं तो हमारी मन बहुत जल्दी शांत होता है और ध्यान के समय हमारी मन जब शांत होता है तो ब्रह्मांड की शक्ति हमारी एनर्जी बॉडी में या एथरिक बॉडी में उतरती है। जब हम पिरामिड कैप पहन के ध्यान करते हैं तो ये जो ब्रह्मांड की शक्ति 3 गुना अधिक बढ़ जाकर वो हमारे भीतर उतरता है, तो जिससे कि हमें ज़्यादा फायदा होता है। तो आप पिरामिड कैप यूज करके ही ध्यान कीजिए और इसका बेनिफिट जो है वो खुद एक्सपीरियंस कीजिए। Thank you so much.
Ji sir, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जैसा कि मैम ने बोला कि आप पिरामिड का उपयोग कर सकते हैं, तो हमारी वेबसाइट ऊर्जाफाई डॉट कॉम पर जाएं और वहाँ से आप पिरामिड्स मंगवा सकते हैं। अगले दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो, हेलो, हेलो,
मैम नमस्ते।
नमस्ते, नाम बताइए अपना,
जी गंभीर सिंह नाम है मैम हमारा।
कहाँ से बात कर रहे हैं सर?
झांसी यूपी।
बहुत बहुत स्वागत है सर आपका, पूछिए अपना सवाल।
मैम हम बस यही चाहते थे कि हम ये pmc को देखते हैं, पत्री सर को भी वीडियो भी देखते हैं, लेकिन हमको ये पूरा अनुभव नहीं मालूम कि हम कैसे शुरुआत करें और इसको कैसा तरीका, दो एक दिन करते हैं फिर जो है हम वो मतलब टूट जाता है संकल्प। तो ये सब चीज़ें जानने के लिए मैम हमने किया था कि हम कैसे करें, कैसे जुड़ें किसी से जिससे कि मास्टर से, जिससे कि हमें थोड़ा सा एक प्रकार से वो होता रहे वहाँ से गाइडलाइंस।
जी।
जी, तो पहले तो आप ध्यान को थोड़ा बहुत अपना रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत बधाई। और दूसरी बात है, ध्यान हमें अपने साथ जुड़ने के लिए करना है, ना कि मास्टर के साथ जुड़ने के लिए। patriji हमेशा यही बोलते हैं, बी योर ओन मास्टर। अगर हमें ध्यान की विधि पता चल गई है तो इस ध्यान को संकल्पबद्ध की भाव से आप लगातार 40 दिन, दिन तक ये ध्यान की सफ़र में चलिए। आपका मन लगे ना लगे, समय हो ना हो, एक संकल्प लीजिए, हर एक दिन मैं ध्यान करके ही सोऊंगा। जब आप अपने ही साथ प्रॉमिस करेंगे और डेफिनेटली आप इसको कर पाएंगे। यही तो हमें करना है। आपको अगर स्विमिंग सीखना है तो आपको तालाब में कूदना ही पड़ेगा। स्विमिंग पूल तक आपको गुरु लेके जा सकता है, लेकिन कूदना जो काम है वो हमारा खुद का है। तो इसलिए ऑलरेडी हमें अगर ध्यान कैसे करना है पता है, तो उस ध्यान के रास्ते पे चल पड़ना ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी धर्म बन जाती है। इसके लिए एक निश्चित मन को निश्चित कीजिए, संकल्प लीजिए और प्रत्येक दिन ये अपने साथ प्रॉमिस कीजिए, बिना ध्यान किए मैं सोऊंगा ही नहीं। इसको संकल्प लेके करके देखिए, यानी लगातार इसको 40 दिन तक ही कीजिए, तभी ये आपकी लाइफ का एक हिस्सा बनेगा। Without breaking do it for 40 days. देखिए क्या कमाल होता है फिर। Thank you.
Ji sir, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। ध्यान से जुड़िए और 40 डेज के बाद अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगले दर्शक भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
हाँ जी बेटा।
नमस्कार मैम, नाम बताइए अपना।
बेटा ऐसे है बेटा, मैं रमा चड्ढा बोल रही हूँ। मैं जैसे ध्यान में बैठी हूँ उसी टाइम मैं सो जाती हूँ, मुझे पता ही नहीं चलता कुछ भी आगे।
जी।
तो मैम, जब हम ध्यान करते हैं कि मास्टर्स के साथ ये अनुभूतियाँ होती है, ये जो नींद जैसा हमें लग रहा है ये नींद नहीं है, ये योग निद्रा की अवस्था है। इस योग निद्रा की अवस्था में भी हमें ऊर्जा मिलती है। जब आपकी शरीर को भरपूर मात्रा में ऊर्जा मिलती जाएगी, फिर धीरे-धीरे आपकी जो होश है, जो अवेयरनेस है, वो बढ़ती जाएगी। अभी शरीर में उतना ऊर्जा नहीं है जो कि आपको होश में रख पा रहा है, लेकिन हम इस यात्रा में बने रहें, टिके रहें, डट के खड़ा रहें और अपनी साधना को करते रहें। फिर धीरे-धीरे हम अपने भीतर जो चेंजेस है उसको हम देख पाएंगे, जान पाएंगे एंड फील कर पाएंगे। तो उसके लिए घबराएं नहीं, जैसे हो रहा है, जो हो रहा है उसको होने दें, लेकिन अपनी साधना को जारी रखें। Thank you so much.
जी, तो रमा जी, ध्यान में जो भी होता है अच्छा ही होता है। हर अनुभव को साक्षी भाव से आपको देखना है, तो इस अनुभव को भी साक्षी भाव से आप देखिए और निरंतर ध्यान करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, आज बहुत सारे दर्शक हैं जो हमारे साथ नए जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक यही प्रश्न किया है कि उनको ध्यान शुरू कैसे करना है। तो मैम, ध्यान की विधि तो हमने बता दी, ध्यान का महत्व भी बताया, लेकिन मैं चाहूँगी कि ध्यान के साथ साथ जो pssm के और मेन प्रिंसिपल्स हैं, स्वाध्याय, सज्जन सांगत्य और शाकाहार होना, तो उस बारे में भी आप हमारे दर्शकों को बताएं कि ध्यान के साथ साथ और क्या-क्या चीज़ें उन्हें अपने जीवन में करनी है।
पहले तो हम चाहते तो हैं, पहली मैं ध्यान जो कर, करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। ये पहला समस्या जो अभी 40 मिनट तक हम सुन रहे हैं, नए ध्यानी हमसे जुड़े हुए हैं आज, तो हम नहीं कर पा रहे। और ये स्वाभाविक है, क्योंकि ध्यान से पहले हमारी जो मन है ये बहिर्मुखी है। मन हमेशा इस बाहरी दुनिया में घूमता रहता है, कुछ ना कुछ ढूंढता रहता है और वो शांति को ही ढूंढ रहा है। लेकिन जो शांति है, जो हैप्पीनेस है, वो हमारे भीतर है। इस बाहरी दुनिया में घूमता हुआ मन को अगर हमें अंतर्मुखी करना है, तभी जाकर हम सुख को, शांति को, हैप्पीनेस को अनुभव कर सकते हैं। एंड उसके लिए इस बाहरी मन को, जो बाहर दुनिया में जो मन घूम रहा है, उसको यू टर्न करके अपने साथ जोड़ना है। अपने साथ जोड़ने के लिए सांस ही एकमात्र माध्यम है और उसको हमें क्या करना है, लगातार 40 डेज करना है। तभी जो आदत मन का है बाहर घूमना, वो धीरे-धीरे बार-बार वापस आएगा आपकी तरफ, और उसके लिए 40 डेज चाहिए। पहले 21 डेज में हमारी जो पुराना पैटर्न है वो ब्रेक होता है, फिर 21 डेज में हमारा नया पैटर्न क्रिएट होता है, फिर 40 डेज के बाद, 41 डेज के बाद ऑटोमेटिकली हम ध्यान नहीं करेंगे तो हमें अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि तब मन को आदत पड़ जाती है ध्यान करने के लिए।
साथ साथ हमें प्रत्येक दिन माइंडफुलनेस की भी प्रैक्टिस करनी है। हमारी मन जहाँ पे हमारी शरीर है वहाँ पे हमारी मन होना चाहिए, इसको बोलते हैं mindfulness. Mind and you, your body alignment को माइंडफुलनेस बोला जाता है। जैसे हम किचन में काम कर रहे हैं, कई बार हम खाना बनाते बनाते ये भूल जाते हैं कि हमने नमक डाला है या नहीं डाला है। कैसे पता नहीं चलता है, हाथ में तो नमक डाला है तो पता क्यों नहीं चल रहा है फिर वो इसलिए फ्रेंड्स कि हमारी माइंड वो एक्शन के साथ कनेक्टेड नहीं होता है, तो इसका इम्पैक्ट भी हमारे ध्यान में पड़ता है। अगर इसको दिन भर हम प्रैक्टिस करेंगे, जो भी हम काम कर रहे हैं, चाहे ऑफिस में हो चाहे घर में हो, जो भी काम हम कर रहे हैं उसको अगर माइंडफुलनेस के साथ करेंगे तो इसका इम्पैक्ट जो है हमें ध्यान में दिखाई देना पड़ेगा और जल्दी हम ध्यान में अंतर्मुखी हो पाएंगे। साथ साथ हमें अपनी खान पान के ऊपर भी ध्यान रखना है। जैसे अगर हम तामसिक फूड या सात्विक फूड खाएंगे, जैसे नॉन वेज खाएंगे या तला हुआ बना भुना हुआ मसालादार खाना खाएंगे, तो हमारी जो मन है वो चंचल होगा, वो हमेशा हमें इस बाह्य दुनिया में, मेटरलिस्टिक वर्ल्ड में घुमाएगा। तो उसको शांत करने के लिए हमें सात्विक भोजन खाना पड़ेगा। उसके लिए फलाहार, सब्जी, juice, dry fruits, light food जितना हम खाएंगे उतना हमारी मन शांत होगा। साथ साथ हमारी pmc hindi चैनल भी जो स्वाध्याय सारे हैं, बुक्स है, उसको सुनिए। जो बुक्स आपको पसंद आ रहा है उसको ऑर्डर कीजिए और उसको पढ़िए। हमारी बाई मंथ मैगजीन आती है, ध्यान जगत मैगजीन, उसको ला के पढ़िए। अपने जीवन की शैली को चेंज कीजिए, प्रकृति के साथ टाइम स्पेंड कीजिए। जब हम सारे चीज़ों को अपनाएंगे, साथ में ध्यान को अपनाएंगे, तभी हम ध्यान के रास्ते में, spirituality में आगे बढ़ सकते हैं। Thank you so much.
Ji ma'am, दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
हाँ जी,
नमस्कार सर, नाम बताइए अपना।
कश्मीरी लाल।
सर अभी आपसे बात हुई थी हमारी।
अरे वो बात मेरे वो नहीं, मैं और जा रहा था।
जी तो सर हमारा यूट्यूब चैनल है pmc hindi TV, ये जो कार्यक्रम आज लाइव प्रसारित हो रहा है इसको उस यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया जाएगा और जो प्रश्न आपने पूछा है उसका उत्तर मैम ने दिया था, तो आप उस उत्तर को पुनः उस वीडियो के माध्यम से सुन सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो दर्शकों, यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब कर दें। PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health और pmc Hindi क्लिप्स, इन चारों यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम प्रयास करते हैं कि हम आपको कुछ ना कुछ नया सिखा सकें, अध्यात्म की आपकी यात्रा में आपको आगे बढ़ने में मदद कर सके। हमारे यूट्यूब चैनल्स पर ध्यान से संबंधित वीडियोस भी हैं, अध्यात्म के हर एक विषय के बारे में आप जो जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हमारे YouTube channels के माध्यम से प्राप्त हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे मास्टर्स आते हैं, बहुत सारा विजडम शेयर करते हैं, बहुत सारी वीडियोस ऐसी हैं जो आप अपने जीवन से रिलेट कर पाएंगे कि हाँ, हम भी यही चैलेंज फेस करते हैं और ऐसे ही चैलेंज और लोग भी फेस करते हैं, कैसे वो उन चैलेंजेस से ओवरकम करते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप हमारे YouTube channels के माध्यम से जान पाएंगे। साथ ही जो लोग ध्यान से अभी नहीं जुड़े हैं, ध्यान से जुड़ना चाहते हैं, तो ध्यान की विधि, जैसे मैंने अभी इस कार्यक्रम में बताया कि बहुत सारी Guided meditation की वीडियोज़ हैं, म्यूज़िक meditation की वीडियोज़ हैं, तो ये भी आप वहाँ पे प्राप्त कर पाएंगे। तो आज ही हमारे सारे YouTube channels PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health, PMC Hindi clips, ये स्क्रीन पर भी फ्लैश हो रहे हैं, आज ही सब्सक्राइब कर लें। जी, तो मैम स्वाध्याय की बात कर रहे थे, तो मैं चाहूँगी कि जो ध्यानी ध्यान शुरू करता है तो उसे किस बुक से शुरुआत करनी चाहिए? पीडीजे तो आपने बताया, इसके अलावा हम और कौन सी बुक का, किस बुक से शुरू कर सकते हैं?
पहला जो बुक patriji pssm में रिकमेंड करते हैं वो है ऑटोबायोग्राफ ऑफ योगी। पहले हमें ये किताब पढ़नी है। Then हमारी हेल्थ रिलेटेड एक बुक है you can heal your life. Actually हम समझते हैं कि हमारी जो रोग हो रहा है, शरीर में जो डिजीज़ हो रहा है, उसके पीछे बाह्य दुनिया की चीज़ें जो मतलब कोई ये बैक्टीरिया आ गया, कोई कुछ हो गया, ये जिम्मेदार है। एक्चुअली ट्रूथ वो नहीं है। हमारी मन की सोच विचार के कारण ही हमारी फिजिकल बॉडी में डिजीज़ होता है। तो इस के बारे में डिटेल में you can heal your life जो लुइज हेल है उसका ऑथर है, वो बुक है, उसमें बहुत अच्छे से समझाया गया है। अगर आपकी कंधा दर्द हो रही है तो उसमें आपके मन की स्थिति क्या है कि आपकी कंधा दर्द हो रहा है। अगर आपका नी में प्रॉब्लम हो रही है तो आप ऐसा क्या सोच रखते हो कि आपका नी में दर्द हो रही है। अगर आपकी बैक में भी दर्द हो रही है तो आप ऐसा क्या सोच रखते हो कि आपका बैक दर्द जो है वो पेन हो रहा है। तो बॉडी का ईच एंड एवरी पार्ट जो दर्द हो रहा है उसके पीछे कारण आपका सोच है, वो किस प्रकार का सोच है, बहुत अच्छे से लुइज हेले ने उस बुक में दर्शाया है। तो उस बुक को हम पढ़ें, ध्यान करें। ये दोनों किताब पहले हम पढ़ें ताकि हम ध्यान को समझें पहले, एंड स्पिरिचुअल रियलिटी को डेफिनेटली देखें। और patriji का दो वीडियो है, science of meditation part one part two, ये हिंदी में भी अवेलेबल है, इसको सुने। जब ये तीन चार चीज़ों को हम सुनते हुए कम से कम फोर्टी डेज ध्यान करेंगे तो मोटा मोटी अगर डेडिकेशन के साथ किए तो हमें बहुत सारे क्लैरिटी आ जाएगी कि मुझे ध्यान क्यों करना है और मैं अपने जीवन को जो चैलेंज है उसको ओवरकम कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ। फिर आगे तो बहुत सारे बुक्स है, patriji ने एक लाख किताब पढ़ा है और सारा किताब की जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारी P S S M dot O R G जो हमारी वेबसाइट है उसमें पूरा रिकमेंड किया गया है कि क्या-क्या बुक्स पढ़ना है।
जी।
बाकी pmc hindi चैनल में भी जो हम स्वाध्याय लेके आते हैं उसमें भी जो मेन मेन किताब है, वैसे तो सारे मेन किताब है, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि हर बार कुछ ना कुछ किताब डालते रहें ताकि लोगों को उस किताब के बारे में सुनते हुए, समझते हुए अपने जीवन को उसके साथ रिलेट करें, समझे, साधना करें और लाइफ की जो चैलेंज है उसको ओवरकम कर पाए।
जी। जी मैम, जैसे pssm का एक प्रिंसिपल है कि अनुभवों को साझा करना, और जैसे एक मैम का भी प्रश्न जब उन्होंने किया था तो उन्होंने ऐसे बोला था कि अनुभव को मना करते थे, उनको नहीं शेयर करना, और आमतौर पर हम सुनते हैं तो ऐसे ही लोग बोलते हैं कि अपने अनुभव नहीं साझा करने चाहिए। तो मैम हम इस पर जोर देते हैं कि अनुभव साझा करें, तो क्यों ज़रूरी है मैम एक्सपीरियंस शेयर करना?
एक्सपीरियंस शेयर करना इसलिए ज़रूरी है कि पहला तो आपके साथ जो एक्सपीरियंस हो रहा है वो सिर्फ आपका नहीं है। क्यों? क्योंकि हम सब एक ही है, इसीलिए हमें पहला तो एक्सपीरियंस साझा करना चाहिए। patriji बोलते हैं अगर 50 लोग 100 लोग इकट्ठा बैठ के ध्यान कर रहे हैं, हर किसी के साथ सेम एक्सपीरियंस नहीं होता है, अलग-अलग एक्सपीरियंस होता है। तो मान लीजिए मेरे साथ कोई एक्सपीरियंस हो रहा है और वो दूसरे बंदे के साथ नहीं हो रहा है, तो जब मैं शेयर करूंगी वो एक्सपीरियंस को तो उसको कम से कम ये समझ में आएगा, अच्छा ऐसे भी स्थिति है, ऐसे भी डायमेंशन है। जैसे कि हम बहुत सारे एस्ट्रल मास्टर्स को देखते हैं या एलियंस को देखते हैं और वो मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन मेरे पास जो बैठा हुआ है जो मास्टर है उसको नहीं दिखाई दे रहा है। तो अगर मुझे दिखाई दे रहा है इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ तो सत्यता है, तभी तो दिखाई दे रहा है। तो ये इन्फॉर्मेशन उस तक पहुंचे। एंड सेकेंड बात है, जब कोई एक्सपीरियंस किसी के साथ हो रहा है तो ये एक्सपीरियंस हो सकता है और भी किसी के साथ हो रहा होगा, लेकिन क्या होता है कई बार हम वो एक्सपीरियंस के साथ डर जाते हैं और ध्यान को छोड़ देते हैं। अगर हम शेयर करेंगे तो क्या होगा कि उसके पास ये इन्फॉर्मेशन जाएगा, अच्छा इनके साथ भी ध्यान में ऐसा एक्सपीरियंस हो, हो रहा है तो मेरे साथ भी हो रहा है, तो ध्यान में ऐसे एक्सपीरियंस होता है। तो ये भी एक कारण है। एंड बहुत सारे नॉलेज है ब्रह्मांड में, हर किसी ना किसी के माध्यम से वो ट्रांसफ़र होता है। तो जब हम एक दूसरे के साथ साझा करेंगे तो हम एक वननेस में आएंगे। मेरा एक्सपीरियंस आपका एक्सपीरियंस बनेगा और आपका एक्सपीरियंस मेरा एक्सपीरियंस बनेगा। इसलिए सर बोलते हैं शेयर योर एक्सपीरियंस। एंड और एक बात सर बहुत अच्छे से बोलते हैं, मान लीजिए आप एक पर्सन है जो by profession he is a doctor, जब वो अपनी लाइफ की स्टोरी को शेयर करता है, एक्सपीरियंस को साझा करता है, जब आप माइंडफुलनेस के साथ उसको सुनते हो तो आप उतना ही समय में एक डॉक्टर की लाइफ को जी जाते हो, अगर आप उतना अवेयरनेस के साथ सुनते हो तो। तो आपकी ध्यान की यात्रा और स्मूथली हो जाता है, क्योंकि एक सोल को कम से कम 400 टू 500 टाइम्स इस धरती पे आना होता है उस परमात्मा लेवल तक पहुंचने के लिए। जब हम एक दूसरे के एक्सपीरियंस को सुनेंगे और साधना में आगे बढ़ेंगे तो हमारी जो ध्यान की यात्रा है, जो परमात्मा तक जो यात्रा है, वो बहुत आसान हो जाएगी और स्मूथ हो जाएगी। इसलिए patriji हमेशा बोलते हैं शेयर योर एक्सपीरियंस, और शेयर करने से वो एक्सपीरियंस आपका नहीं रहता है, वो सबका हो जाता है। तो आपके भीतर ईगो भी नहीं आता है। कई बार क्या होता है, मेरे को ये दिखाई दे रहा है तो शायद मैं ही बड़ा मास्टर हूँ। जब आप शेयर करते हो तो और भी लोग बोलते हैं कि हाँ मेरे को भी हो रहा है, मेरे को भी हो रहा है। तो इसका मतलब हर किसी के साथ वो एक्सपीरियंस हो रहा है, जिससे कि आपका ईगो बूस्टअप भी नहीं होता है। तो बहुत सारे कारण इसके पीछे हैं एंड इसीलिए patriji बोलते हैं कि शेयर योर एक्सपीरियंस। जब हम एक्सपीरियंस शेयर करते हैं तो हम वननेस में आते हैं, नहीं तो ये मेरा है। अब जब मेरा है तो फिर वो भगवत्ता को हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? भगवत्ता मतलब हम सब है। अहं ब्रह्मास्मि तत्त्वमसि सर्वम खलुदं ब्रह्म। ये जो कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको अपने आप को खोलना पड़ेगा, सबके साथ शेयर करना पड़ेगा, सबको अपनाना पड़ेगा, सबके साथ मिलना पड़ेगा। तो ये कहीं ना कहीं जो परम ब्रह्म, जो ब्रह्मसत्व को समझने के लिए एक बहुत ट्रिकी माध्यम है जो कि patriji ने हमें दे रखा है। तो डेफिनेटली अपनी एक्सपीरियंस को साझा करना चाहिए। Thank you so much.
Ji ma'am, समय को विराम देने का वक्त तो चला, लेकिन एक प्रश्न और था कि जैसे आपने बोला कि एक्सपीरियंसेस हम सुनते हैं और सबके डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंसेस होते हैं, लेकिन मैम क्यों अलग होते हैं? क्योंकि बहुत से लोग ऐसे प्रश्न करते हैं कि उनको पास्ट लाइफ एक्सपीरियंस हुआ, मुझे नहीं हुआ। तो मैम अलग अलग क्यों, क्यों सबको ध्यान तो एक ही है, सहज सरल ध्यान में हम बैठते हैं, तो क्यों हमें वो एक्सपीरियंस नहीं हो पाता है?
सोल की रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसकी हायर सेल्फ उसको एक्सपीरियंस देता है। अगर मान लीजिए मुझे अंडरस्टैंडिंग पास्ट लाइफ का है तो मुझे पास्ट लाइफ देखने की ज़रूरत ही नहीं, मुझे पता है कि पास्ट लाइफ है। मैं मैं ये मानती हूँ, ये मैं रियलाइज़ करती हूँ कि मेरे जीवन में आज जो परिस्थिति है वो मेरी पास्ट लाइफ की वजह से ही है, है ना। अगर मैं मान चुकी हूँ तो मुझे एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, मैं पास्ट में क्यों जाऊँ, मुझे आगे बढ़ना है। अगर आप बोलते हो कि नहीं मुझे मेरे साथ क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है, फिर आप पास्ट लाइफ में जाते हो। अगर आप नॉर्मल जाते हो, अपने आप से जाते हो तो अच्छी बात, लेकिन ज़बरदस्ती पास्ट लाइफ रिग्रेशन करके उसके पीछे जाना patriji मना करते हैं ये सब करने के लिए। एक ये बात है। दूसरी बात है कि सोल की अपनी अपनी यात्रा है, जैसे कि सोल की सेवन लेवल्स होते हैं, इन्फेंट लेवल से लेके इन्फिनाइट लेवल तक। Infant soul, baby soul, young soul, matured soul, old soul, transcendental soul, then आपका आता है इन्फिनाइट सोल, जो कि अनंत काल की यात्रा है। सोल का यात्रा कभी खत्म नहीं होता है, वो परम ब्रह्म तक, ऐसा नहीं कि कोई पर्टिकुलर प्लेस है आप जाके वहाँ पे हो जाते हो, ऐसा नहीं है। हम वेदा, हमारे वेदांत में भी बोला गया है हम अनादि हैं, हम अनंत हैं, हमारी एक्सपांड होता रहता है। तो सो हर आत्मा जो आया है उस परम शक्ति से, वो धीरे धीरे एक एक life after life, life after life ऐसे करके 500 कम से कम टाइम्स वो ये धरती पे आता है। तो हर सोल अपनी अपनी स्थिति में जा रहा है, अपनी अपनी लर्निंग कर रहा है, है ना। जाना तो है वो परमात्मा स्थिति में, लेकिन सबका अपना अपना यात्रा है, अपनी अपनी लर्निंग है।
जर्नी है। जी।
मूलतः हम एक है, लेकिन यात्रा डिफरेंट डिफरेंट है, तो इसलिए ऑटोमेटिकली हमारी जो एक्सपीरियंस है वो भी डिफरेंट डिफरेंट है।
वो अलग है। जी मैम, बहुत ही अच्छे से आपने समझाया और आपने इतने सारे दर्शकों के प्रश्नों के उत्तर भी दिए, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.
जी तो दर्शकों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जो दर्शक आज हमारे साथ नहीं जुड़ पाए वो कल और परसों यानी कि शुक्रवार और शनिवार को भी शाम चार से पाँच बजे तक हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और साथ ही कल शुक्रवार है यानी पाँच से छः बजे डॉक्टर से पूछो कार्यक्रम भी हम आपके लिए लाइव लेकर आते हैं, जिसमें आप अपने स्वास्थ्य संबंधित सवाल पूछ सकते हैं डॉक्टर एस रंजन सर से। आज के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए pmc hindi चैनल। नमस्कार।
pmc Hindi बदले जीवन बदले जीवन घर घर में सत्य का दर्शन सत्य दर्शन।